हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं शीत युद्ध का अंत और विश्व व्यवस्था का पुनर्निर्माण, यानी end of cold war and new world order के बारे में हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो इसको डिटेल में हम स्टडी करने की कोशिश करेंगे, शीत युद्ध क्या होता है, शीत युद्ध का खात्मा कैसे हुआ और शीत युद्ध के अंत के बाद किस तरीके का वर्ल्ड ऑर्डर हमारे पास देखने को आया और आज तक किस प्रकार का वर्ल्ड ऑर्डर है और डिफरेंट डिफरेंट थिंकर्स के न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के ऊपर क्या विचार है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि शीत युद्ध का अर्थ क्या होता है, Cold War का क्या मतलब होता है। तो सिंपल शब्दों में अगर मैं बात करूं, शीत युद्ध क्या था? शीत युद्ध यूएसएसआर और यूएसए जो दो गुट थे, प्रमुख गुट, उनके बीच एक तनाव था, ठीक है। और अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो वहां पे इतना आसानी से आपको नहीं पूछा जाता है कि शीत युद्ध क्या था। तो देखिए शीत युद्ध क्या था, ये था सोवियत संघ जो कि पूर्वी यूरोपीय देश थे और संयुक्त राज्य अमेरिका जो पश्चिम यूरोपीय देश थे। तो इस तरीके से आपके सामने आएगा पूर्वी पूर्वी यूरोपीय देश और पश्चिमी यूरोपीय देशों के बीच जो एक भू राजनीतिक तनाव थी 1945 से लेके 1991 तक, उसे क्या कहा गया है? Cold war. तो इस तरीके से आपको इसकी डेफिनेशन भी पता होनी चाहिए। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद दो महाशक्तियों सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका के वर्चस्व वाले दो शक्ति समूहों के बीच ये विभाजित हो गया था पूरा विश्व। यह पूंजीवादी संयुक्त राज्य अमेरिका और साम्यवादी सोवियत संघ के बीच वैचारिक युद्ध था, जिसमें दोनों महाशक्तियां अपने अपने समूहों के साथ संलग्न थी। तो दूसरी क्या चीज है, पहले तो पूर्वी यूरोपीय देश, पश्चिमी यूरोपीय देश, इसके साथ साथ ये सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका। तीसरी क्या डेफिनेशन बनती है? तीसरी बनती है ये पूंजीवादी अमेरिका और साम्यवादी सोवियत संघ के बीच एक वैचारिक युद्ध था, एक आइडियोलॉजिकल वॉर था। शीत यानी कोल्ड शब्द का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि दोनों पक्षों के बीच प्रत्यक्ष रूप से कोई भी बड़े पैमाने पर युद्ध नहीं हुआ। छुटपुट घटनाएं हुई है, युद्ध की घटनाएं छुट छुटपुट हुई है, लेकिन बड़े पैमाने पर इसमें कोई युद्ध नहीं हुआ जैसी कि धमकियां दी जा रही थी। शीत युद्ध शब्द का प्रयोग सबसे पहले जॉर्ज ऑरवेल ने 1945 में किया। तो ये क्वेश्चन कई बार बनते हैं कि शीत युद्ध शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? ये किया था जॉर्ज ऑरवेल ने। और दो साल बाद 16 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को बर्नार्ड बारूच ने, बर्नार्ड ब्रूच भी कई बार कहा जाता है, बर्नार्ड बारूच ने दक्षिण कैरोलिन की व्यवस्थापिका को संबोधित करते हुए शीत युद्ध शब्द का प्रयोग किया था। ठीक है, तो बर्नार्ड ब्रूच भी शीत युद्ध Cold War से रिलेटेड है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे पहले Cold War शब्द किसने यूज किया, अगर वहां पे बर्नार्ड ब्रूच आता है और ऑरवेल वहां पे नहीं है तो आपको बर्नार्ड ब्रूच ही टिक करना होगा। लेकिन शीत युद्ध को लोकप्रिय वाल्टर लिपमैन ने किया। तो तीन यहाँ पे नाम आपके सामने आ गए। जॉर्ज ऑरवेल एक लेखक थे, बर्नार्ड ब्रूच ने सबसे पहले इसको क्या है संसद के अंदर इस शब्द का प्रयोग किया और वाल्टर लिपमैन ने इसे प्रसिद्ध किया। शीत युद्ध के लक्षण क्या होते हैं? शीत युद्ध के लक्षण होते हैं वैचारिक घृणा, आइडियोलॉजिकल एक दूसरे के प्रति क्या है घृणा रखना, राजनीतिक अविश्वास यानी पॉलिटिकल तौर पे किसी के ऊपर भी विश्वास ना करना, इसमें शक्ति संघर्ष होता है, इसमें कूटनीतिक जोड़-तोड़ होता है। कूटनीतिक जोड़-तोड़ का मतलब होता है जो आसपास वाले अपने आसपास वाले देश है उनको अपने में मिलाना और जो दूसरे गुट के देश है उनको तोड़ने की कोशिश करना, सैन्य आर्थिक राजनीतिक वर्चस्व की होड़ और एक दूसरे की जासूसी करना। तो ये इसके कुछ लक्षण थे जो कि 1945 से लेके 1991 तक हमें देखने को मिलते हैं। शीत युद्ध को शस्त्र सज्जित शांति भी कहा जाता है। शस्त्र सज्जित शांति इस-, इसलिए इसे कहा जाता है क्योंकि शस्त्रों की होड़ काफी लगी हुई थी। न्यूक्लियर जो, अ, परीक्षण है पहले सबसे पहले 1945 के अंदर यूएसए ने कर लिया था, उसके कुछ साल बाद यूएसएसआर ने कर लिया था और उसके बाद आप देखते हैं उनके जो सहयोगी है वो, अ, चाइना है और जो, अ, दूसरे फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, इन लोगों ने भी क्या है परमाणु परीक्षण कर लिए थे और इसलिए इसे क्या कहा जाता है शस्त्र सज्जित शांति। यानी शस्त्र तो सबके पास थे और एक दूसरे के ऊपर तैनात करने की भी तैयारी थी, लेकिन युद्ध नहीं हो पाया, जैसे कि हम क्यूबा मिसाइल संकट का एग्जाम्पल इसमें देखते हैं। तो ये यहाँ पे आप देख रहे हैं Cold War जो 1945 से 1989 तक चलता है, इसमें जो आप यहाँ पे रेड देख रहे हैं ये वार्सा पैक्ट, वार्सा पैक्ट के मेंबर है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये वार्सा पैक्ट के मेंबर है जिसे यूएसएसआर कहा गया है। और communist allies of USSR, USSR, ये एलाइज यहाँ पे आप देख रहे हैं जो कम्युनिस्ट पार्टीज, अ, का साथ दे रही थी या फिर कम्युनिस्ट पार्टी की जो एलाइज थी, अ, अ, ये वाली आपकी जो डार्क में यहाँ पे है ये है अलाइज, कम्युनिस्ट पार्टी की अलाइज। और यहाँ पे भी आपको थोड़ी थोड़ी ये देखने को मिलेगी, यहाँ पे क्यूबा है, अ, इसके साथ ये तो आपका, अ, ये वाला इलाका, ये वाला जो इलाका है ये क्या है आपका, अदर अलाइज ऑफ यूएसएसआर। यानी आप जहां पे भी ये देख पा रहे हो, रेड कलर में हो, लाइट पिंक में हो या डार्क पिंक में हो, ये सारे क्या है, ये यूएसएसआर के अलाइज थे जो यूएसएसआर का साथ दे रहे थे। तो आप देखिए कितना आ, दूर तक कितना फैला हुआ था ये। अब ये नाटो जी, नाटो की जो कंट्री है ये आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये पश्चिमी यूरोप के जितने भी देश हैं, पश्चिमी यूरोप के जितने भी देश हैं वो नाटो की कंट्रीज हैं। यहाँ पे ये यूरोप की जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये सारी क्या है, नाटो की कंट्रीज हैं। और ये जो यहाँ पे आपको नेवी, ये जो लाइट स्काई ब्लू में आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये अदर अलाइज ऑफ यूएसए है। इसमें ऑस्ट्रेलिया भी है और ये छोटे मोटे जो यहाँ पे द्वीप है, कैरिब, कैरिबियन द्वीप आपको दिख रहे हैं। यहाँ पे आपको साउथ अफ्रीका के अंदर जो ये दिख रहे हैं, तो ये सारे क्या है, ये अलाइज है यूएसए के। तो इस तरीके से पूरा विश्व क्या है, दो खेमों के ऊपर बटा हुआ था और इनके बीच ये Cold War चला हुआ था। शीत युद्ध का विश्व व्यवस्था पर प्रभाव, शीत युद्ध का विश्व व्यवस्था के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा? तो शीत युद्ध क्या है, 1945 से शुरू होता है। 1945 के बाद क्या है, बायपोलर वर्ल्ड बन गया था। बायपोलर वर्ल्ड का मतलब एक पोल यहां पे था, दूसरा पोल यहां पे था। बायपोलर का मतलब है कि पूरा विश्व क्या है, दो पोल्स के अंदर बंट गया था। शीत युद्ध का प्रभाव देखते हैं क्या पड़ा विश्व व्यवस्था के ऊपर। तो सबसे पहले मैं बता चुका हूं, शीत युद्ध के कारण विश्व दो गुटों में विभाजित हो गया था। द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात विश्व द्विध्रुवीय हो गया। विश्व पटल पर दो महाशक्तियां उभर कर आई। विश्व के देशों के मध्य लगातार तनावपूर्ण माहौल बना रहा। साथ ही साम्यवाद और पूंजीवाद की विचारधाराओं में संघर्ष जारी रहा। शक्ति संघर्ष की राजनीति ने सभी देशों की राजनीति को प्रभावित किया। सोवियत संघ और अमेरिका की विश्व वर्चस्व की होड़ ने समस्त विश्व में युद्ध जैसी परिस्थिति को कायम रखा था 1989 तक। सैन्य संगठनों का उदय हुआ। उन्नीस सौ उनचास में नाटो अमेरिका सैन्य संगठन बना और इसके बाद 1955 में सोवियत संघ का सैनिक संगठन वार्सा पैक्ट बनाया गया। सीटो, सेंटो, इस प्रकार की कई ऐसे पैक्ट बनाए गए जिसके द्वारा क्या है, पूरा विश्व मिलिट्री की तरह बन गया था।
विश्व मंच पर गुट निरपेक्षता की विचारधारा का उदय 1961 में होता है, जब बेलग्रेड में पहला गुटनिरपेक्ष आंदोलन होता है और भारत, मिस्र और युगोस्लाविया इसका नेतृत्व कर रहे थे। तो ये शीत युद्ध के कारण ही गुट निरपेक्षता आंदोलन का उदय होता है। शक्ति संतुलन की व्यवस्था समाप्त हो गई। तो जैसा कि हम देखते हैं, मॉर्टन कापलान ने जो सिस्टम अप्रोच दी है इंटरनेशनल लेवल पर, तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि पहले क्या होता था, पहले बैलेंस ऑफ पावर होता था, शक्ति संतुलन पहले होता था, बैलेंस ऑफ पावर, और बैलेंस ऑफ पावर के बाद जो विश्व व्यवस्था चेंज होती है वो बनती है लूज बायपोलर, लूज बायपोलर, उसके बाद ये बन जाती है टाइट बायपोलर। तो यहाँ पे आप देखते हैं जो शक्ति संतुलन की जो एक व्यवस्था थी वो ऑलमोस्ट खत्म हो गई इसके कारण। शीत युद्ध के कारण देश आर्थिक विकास से ज्यादा सैन्य रूप में समर्थन होने पर बल देने लगे। यानी इन्होंने क्या है, आर्थिक मजबूती पे काम नहीं किया, इन्होंने सैन्य मजबूती के ऊपर काम किया कि यूएसए और यूएसएसआर के बीच जो होड़ लगी थी शक्ति भंडारण की, शस्त्र भंडारण की, वो बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। शीत युद्ध का ही परिणाम था कि देशों में कूटनीतिक दांव-पेच बढ़ते गए। एक नवीन प्रकार के साम्राज्यवाद का इसके कारण क्या है, उदय हुआ। साम्राज्यवाद क्या था कि यूएसएसआर चाहता था कि मैं अपने में देश मिलाऊं और यूएसए चाह रहा था कि मैं अपने में अन्य देशों को मिलाऊं। इसी के कारण आपने देखा होगा जो वियतनाम का संकट था, नॉर्थ वियतनाम, साउथ वियतनाम, उसके बीच जो एक शक्ति संघर्ष था वो कहीं ना कहीं यूएसए और यूएसएसआर के मध्य था। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के मध्य आप संघर्ष देखते हैं, जापान का जो एरिया है <clears throat> वहाँ पे आप संघर्ष देखते हैं। तो ये कहीं ना कहीं क्या है, साम्राज्यवाद का उदाहरण था। शीत युद्ध ने शस्त्रीकरण को बढ़ावा दिया और विश्व शांति के लिए भयंकर खत-, खतरा उत्पन्न किया। दोनों महाशक्तियाँ अपनी अपनी सैनिक शक्ति में वृद्धि करने के लिए पैसा पानी की तरह बहाने लगी, जिससे वहां का आर्थिक विकास का मार्ग अवरुद्ध हो गया। शीत युद्ध ने संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका में कमी की। अब अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं पर संयुक्त राष्ट्र संघ दोनों महाशक्तियों के निर्णयों पर ही निर्भर हो गया। संयुक्त राष्ट्र संघ समस्याओं के समाधान का मंच न होकर अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों का अखाड़ा बन गया, जिसमें दोनों महाशक्तियाँ अपने अपने दांव पे चलने लगी और यहाँ पे वीटो पावर का प्रयोग करने लगी दोनों शक्तियाँ अपने अपने खेमे के देशों को बचाने के लिए।
शीत युद्ध के विशिष्ट साधन, यानी किस प्रकार के साधन इन देशों ने अपनाए शीत युद्ध के दौरान। प्रचार सबसे पहला साधन था। दोनों राष्ट्र एक दूसरे के विरुद्ध प्रचार करके शीत युद्ध को बनाए रखते हैं। एक दूसरे के खिलाफ ये प्रचार करते थे, एक दूसरे की आलोचना करते थे, शक्ति प्रदर्शन ये करते थे। साथ में अमेरिका और सोवियत संघ सैनिक और तकनीकी समर्थता को विश्व पटल पर लगातार प्रदर्शित कर अपनी अपनी शक्ति प्रदर्शन कर रहे थे। इसमें कुछ लोग जो जैसे यूएसएसआर है, इन्होंने क्या है सैटेलाइट लॉन्च किए, उसके बदले में यूएसए ने सैटेलाइट लॉन्च किए और परमाणु परीक्षण हुए, बैलिस्टिक मिसाइल्स और लड़ाकू विमानों के परीक्षण हुए और एक दूसरे का क्या है ये शक्ति प्रदर्शन करने लगे, एक दूसरे की ये जासूसी करने लगे। शीत युद्ध के समय अमेरिका और सोवियत संघ के बीच अवि-, अ, जो अविश्वास था व्याप्त था, इसलिए वो जासूसी द्वारा एक दूसरे की गतिविधियों पर नजर रखते थे। कूटनीति का इन्होंने सहारा लिया। अमेरिका और सोवियत संघ कूटनीतिक दाव पेचों द्वारा विश्व पर अपना वर्चस्व स्थापित करने की कोशिश करते रहे। सहायता के नाम पर आधिपत्य स्थापित करना, दोनों ही देश कमजोर और अल्प विकसित राष्ट्र को सैन्य और आर्थिक सहायता देते और अप्रत्यक्ष रूप से उनके ऊपर अपना आधिपत्य स्थापित करने की कोशिश करते थे और उन लोगों को, उन देशों को अपने में मिलाने की ये कोशिश करते थे। शीत युद्ध की प्रकृति, नेचर कैसा था Cold War का? शीत युद्ध की प्रकृति कूटनीतिज्ञ युद्ध सी ही है जो अत्यंत उग्र होने पर सशस्त्र युद्ध को जन्म दे सकती थी। इस युद्ध में दोनों ही पक्ष आपस में शीतकालीन कूटनीतिज्ञ संबंध बनाए रखते हुए भी शत्रु का भाव रखते थे, यानी एक दूसरे के बीच क्या है, कूटनीतिक संबंध थे और ये कहने की कोशिश करते थे कि हम आपके साथ हैं, लेकिन एक्चुअल रियलिटी शत्रुता की थी। और सशस्त्र युद्ध के अलावा अन्य सभी उपायों में से एक दूसरे को कमजोर बनाने का प्रयास करते हैं। इस युद्ध में दोनों ही पक्ष अपने प्रभाव क्षेत्र के लिए अपनी सैद्धांतिक विचारधाराओं और मान्यताओं पर बल देते हैं। दूसरे देशों को प्रभाव इस क्षेत्र में लेने के लिए आर्थिक सहायता देना, प्रचार अस्त्र को काम में लेना। प्रचार क्या है? प्रचार को अस्त्र के तौर पे ये काम करते थे। जासूसी करना, सैनिक हस्तक्षेप करना, शस्त्र सप्लाई करना, शस्त्रीकरण करना, सैनिक गुट-, गुटबंदी और प्रादेशिक संगठनों का निर्माण आदि शीत युद्ध के प्रमुख अंग रहे। तो नेचर कैसा था? नेचर इसका ऐसा था कि ये एक दूसरे के प्रति घृणा को प्रोत्साहित करते थे, एक दूसरे के खिलाफ ये प्रचार करते थे, एक दूसरे के ऊपर ये वर्चस्व स्थापित करने की कोशिश करते थे।
शीत युद्ध के लिए उत्तरदायी घटनाएँ। आखिर Cold War स्टार्ट कैसे हुआ? Cold War के लिए जो रिस्पॉन्सिबल घटनाएँ हैं वो कौन-कौन सी है? सबसे पहले देखिए आयरन कर्टन, इसके बारे में I hope आप लोगों ने सुना होगा। ये लोहे का पर्दा सिद्धांत जो है ये इंपॉर्टेंट इसमें रहा है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सोवियत संघ द्वारा स्वयं को और उसके आश्रित पूर्वी एवं मध्य यूरोपीय देशों को पश्चिम एवं अन्य गैर साम्यवादी देशों के साथ खुले संपर्क से अलग रखने के लिए एक राजनीतिक, सैन्य और वैचारिक अवरोध खड़ा किया गया, जिसे आयरन कर्टन कहा गया। आयरन कर्टन शब्दावली का प्रयोग सर्वप्रथम ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल द्वारा किया गया। तो ऐसा भी कई बार पूछा जाता है, सीधा सीधा पूछा जाता है, iron curtain speech by Winston Churchill. इस आयरन कर्टन के पूर्व में वे देश थे जो सोवियत संघ से जुड़े हुए थे। इधर वाले जो देश थे, बीच में ये आयरन कर्टन है, इधर वाले देश क्या है, सोवियत संघ के साथ जुड़े हुए हैं, और इधर वाले देश जो पश्चिमी देश है वो यूएसएस, यूएसए के साथ जुड़े हुए हैं। तो इस तरीके से बीच में क्या है, ये आयरन कर्टन है। आयरन कर्टन का सिद्धांत किस लिए दिया? ये इसलिए दिया ताकि राजनीतिक, सैन्य और वैचारिक अवरोध खड़ा किया जा सके, ताकि यूएसएसआर क्या है, इधर आकर ये जो पूंजीवादी देश है, ये जो यूएसए वाले देश है, इनको कहीं अपने में ना मिला पाए, ये आयरन कर्टन खड़ा कर दो ताकि यहां से आगे यूएस, यूएसएसआर ना बढ़ पाए। अपनी जो इनकी साम्राज्यवादी नीति थी और साम्यवाद स्थापित करने की जो नीति थी, बस यहां से आगे ये नहीं बढ़ने देना, इसलिए इसे कहा गया आयरन कर्टन का सिद्धांत। अमेरिका और सोवियत संघ के राष्ट्रीय हितों में अंतर। अमेरिका और सोवियत संघ के राष्ट्रीय हितों में जो अंतर था उसने भी एक उत्तरदायी घटना के तौर पे काम किया। विश्व पर वर्चस्व की अभिलाषा ने शीत युद्ध को जन्म दिया। तो ये दोनों क्या है, ये दोनों जो शक्तियां हैं ये विश्व पर अपना वर्चस्व स्थापित करना चाहती थी। इसके बाद आता है ट्रूमैन सिद्धांत, ट्रूमैन डॉक्ट्रिन, ये भी इंपॉर्टेंट है। ट्रूमैन सिद्धांत की घोषणा 12 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को अमेरिकी राष्ट्रपति हैरी एस ट्रूमैन द्वारा की गई। ट्रूमैन सिद्धांत सोवियत संघ के साम्यवादी और साम्राज्यवादी प्रयासों पर नियंत्रण की एक अमेरिकी नीति थी, जिसमें दूसरे देशों को आर्थिक सहायता प्रदान करने जैसे विविध उपाय अपनाए गए। उदाहरण के लिए अमेरिका ने ग्रीस व टर्की की अर्थव्यवस्थाओं और सेना के समर्थन के लिए वित्तीय सहायता का अनुमोदन किया।
इतिहासकारों का मानना है कि इसी सिद्धांत की घोषणा से शीत युद्ध के आरंभ की आधिकारिक जो घोषणा है वो चिन्हित होती है। तो दोस्तों सिंपल है, आपको आयरन कर्टन समझ आ गया होगा। विंस्टन चर्चिल ने दिया था कि जो यूएसएसआर है इसको आगे नहीं बढ़ने देना, इसके बीच एक लोहे का पर्दा खड़ा कर देना है। और ट्रूमैन सिद्धांत एक मार्शल प्लान योजना भी इसे कहा जाता है। मार्शल प्लान योजना इसलिए इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस में इसकी घोषणा की गई और इसकी घोषणा इसलिए की गई थी मार्शल मार्शल प्लान की, जो 1945 तक जो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था, इसके कारण जिन जिन देशों को क्षति हुई थी उनकी इकोनॉमी को सुधारने के लिए चलाया गया था। लेकिन इसके पीछे जो रियलिटी थी, रियलिटी ट्रूमैन सिद्धांत या मार्शल प्लान के पीछे ये थी कि यूएसएसआर का प्रभाव रोकना और यूएसएसआर के जो सहयोगी जैसे ग्रीस और टर्की है और अन्य जो देश है जो यूएसएसआर का सहयोग कर रहे हैं उनको अपने में मिलाना। इसके बाद देखिए, इसके बाद जो घटनाएँ हैं जैसे पॉड पॉट्सडैम सम्मेलन, पॉट्सडैम सम्मेलन, इसको देख लेते हैं ये क्या है। पॉट्सडैम सम्मेलन का आयोजन वर्ष 1945 में बर्लिन में अमेरिका, ब्रिटेन और सोवियत संघ के बीच निम्नलिखित प्रश्नों पर विचार करने के लिए किया गया था। पराजित जर्मनी में तत्काल प्रशासन की स्थापना करना, पोलैंड की सीमाओं का निर्धारण करना, ऑस्ट्रिया का आधिपत्य, पूर्वी यूरोप में सोवियत संघ की भूमिका। सोवियत संघ चाहता था कि पोलैंड के एक भाग सोवियत संघ की सीमा से लगा क्षेत्र को बफर जोन के रूप में बनाए रखा जाए, किंतु संयुक्त राज्य अमेरिका और ब्रिटेन ने इस मांग को स्वीकारा नहीं। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट चीज है जहां से प्रत्यक्ष रूप से Cold War शुरू होता है। ये क्या है? ये है पॉट्सडैम कॉन्फ्रेंस। और इसमें क्या है, इसमें ये जो ये यहाँ पे जो समस्याएं थी इसका हल इसमें नहीं निकला। जैसे कि सोवियत संघ क्या है, पोलैंड के एक भाग को जो कि सोवियत संघ से लगता था उसको बफर जोन बनाना चाहते थे, लेकिन ब्रिटेन और अमेरिका इसके लिए तैयार नहीं हुआ। इसके साथ ही अमेरिका ने सोवियत संघ को जापान पर गिराए गए परमाणु बम की सटीक प्रकृति के बारे में कोई सूचना नहीं दी थी। ठीक है, सोवियत संघ क्या था? सोवियत संघ अलाइड फोर्सेस में था। सोवियत संघ अमेरिका, अमेरिका और सोवियत संघ ये दोनों क्या है, एक ही गुट में शामिल थे। ये एक्सिस पावर यानी जर्मनी, जापान और इटली को हराने के लिए सेकेंड वर्ल्ड वॉर में लड़े थे। लेकिन जो ये यूएसए था, यूएसए ने यूएसएसआर को ये सूचित नहीं किया कि हमने परमाणु बम बना लिया है और हमने ये जापान पे गिराना है। तो ये भी एक बड़ा एक मतभेद था इन दोनों के बीच।
इसने सोवियत संघ के अंदर पश्चिमी देशों की मंशा को लेकर एक संदेह पैदा किया, जिससे गठबंधन संबंध को कटु बना दिया। सोवियत संघ का वीटो शक्ति का बार-बार प्रयोग हुआ, जिसने अमेरिका के साथ तनाव को और ज़्यादा उग्र कर लिया था। तो वीटो पावर जैसे भारत के संदर्भ में भी कई बार जैसे पाकिस्तान के इशू को लेकर, कश्मीर के इशू को लेकर जब अमेरिका ने भारत को क्या है गुनहगार घोषित करने की कोशिश की, तो हमेशा यूएसएसआर भारत का साथ देता था और वीटो पावर यूज करता था, जिससे दोनों के बीच और ज़्यादा तनाव उत्पन्न हुआ। फांसीवादी ताकतों को अमेरिकी समर्थन के कारण भी शीत युद्ध को बढ़ावा मिला। और इसके साथ है लैंड लीज समझौता। लैंड लीज समझौता क्या है वो आपको पता होना चाहिए। लैंड लीज समझौता है जो लैंड है उसको लीज पे देने के लिए जो समझौता किया गया वो भी एक कारण रहा। शीत युद्ध के दौरान हुई कुछ प्रमुख घटनाएँ आपको पता होनी चाहिए कि कौन-कौन सी वो मेन घटनाएँ थी, कहां-कहां पे तनाव की स्थिति उत्पन्न हुई, कहां पे छुटपुट झड़पें हुई और कहां पे आ, आ, टेक्नोलॉजिकल तौर पे या फिर आर्थिक राजनीतिक तौर पे संघर्ष देखे गए। सबसे पहली जो घटना है वो है बर्लिन की घेराबंदी। जर्मनी का यहाँ पे क्या है विभाजन कर दिया जाता है, जर्मनी को दो भागों में बांट दिया जाता है। ये आपका पूर्वी जर्मनी था और, और ये आपका पश्चिमी जर्मनी था, ठीक है। ये दो भागों में बांट दिया गया था जर्मनी जर्मनी को और इसको कहा गया बर्लिन की घेराबंदी। जैसे ही सोवियत संघ और सहयोगी देशों के बीच तनाव बढ़ा, सोवियत संघ ने वर्ष 1948 में बर्लिन की घेराबंदी शुरू कर दी। बर्लिन को क्या है, जैसे ये बर्लिन यहाँ पे जर्मनी की राजधानी है, तो बर्लिन को इन्होंने घेरना शुरू कर दिया और पूरे जर्मनी को अपने में मिलाने की ये कोशिश कर रहे थे, लेकिन ऐसा ये नहीं कर पाए। बर्लिन की घेराबंदी सोवियत संघ द्वारा सहयोगी देशों के नियंत्रण वाले बर्लिन क्षेत्र में उनकी गतिशीलता को सीमित करने का एक प्रयास था। इसके अतिरिक्त 13 अगस्त 1961 को जर्मन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक यानी पूर्वी जर्मनी की साम्यवादी सरकार ने पूर्वी जर्मनी और पश्चिमी जर्मनी के बीच एक कांटेदार बाड़ और कंक्रीट की दीवार, बर्लिन की दीवार का निर्माण किया। तो देखिए बर्लिन ब्लॉकेड कब से शुरू हुआ? 1948 से। और जर्मनी की जो दीवार है जिसे कंक्रीट की दीवार भी कहा जाता है, इसका निर्माण कब हुआ? 13 अगस्त 1961 को। बर्लिन की दीवार भी इसे आप कह सकते हैं। इसने मुख्य रूप से पूर्वी बर्लिन से पश्चिमी बर्लिन में बड़े पैमाने पर प्रवासन को रोकने का उद्देश्य को पूरा किया। यानी पूर्वी बर्लिन से क्या है, पश्चिमी बर्लिन की ओर देश जा रहे थे, तो पूर्वी पूर्वी जो बर्लिन था यहाँ पे आ, ईस्ट जो बर्लिन था और ये आपका वेस्ट बर्लिन है, यहाँ से देश क्या है, ये वेस्ट बर्लिन में जा रहे, ये जो लोग हैं यहाँ पे जा रहे थे, क्योंकि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तानाशाह का शासन है, यहाँ पे साम्यवादी शासन है, यहाँ पे लोगों को आज़ादी उतनी नहीं है जितनी कि वेस्ट बर्लिन के अंदर है। तो लोग क्या है, यहाँ से यहाँ जा रहे थे, इसलिए इस दीवार का निर्माण किया गया बर्लिन के अंदर। विशेष परिस्थितियों को छोड़कर पूर्वी और पश्चिमी बर्लिन के लोगों को सीमा पार करने की अनुमति नहीं दी गई थी। वर्ष 1989 में बर्लिन की दीवार के ध्वस्त होने से पहले यह अमेरिका और सोवियत संघ के बीच शीत युद्ध की सबसे महत्वपूर्ण प्रतीक या स्मारक बना रहा। ठीक है, जब 1989 में 1989 में बर्लिन की जो दीवार गिराई जाती है, उसी को क्या माना जाता है, उसी को शीत युद्ध के अंत का प्रतीक माना जाता है। ये इंपॉर्टेंट चीज यहां पे आपके लिए है। मार्शल योजना बनाम कमिनफॉर्म। मार्शल योजना योजना में पहले ही आपको बता चुका हूं, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में अमेरिकी विदेश मंत्री जॉर्ज मार्शल ने यूरोपीय पुनर्निर्माण कार्यक्रम यानी यूरोपियन रिकवरी प्रोग्राम शुरू किया था, जिसमें आवश्यकतानुसार आर्थिक और वित्तीय मदद की पेशकश की गई थी। ग्रीस और टर्की को जिसके तहत मदद दी गई थी। ईआरपी का एक उद्देश्य यूरोप के आर्थिक पुनर्निर्माण को प्रोत्साहन देना था, हालांकि यह ट्रूमैन सिद्धांत का ही आर्थिक विस्तार था। कमिनफॉर्म क्या है? सोवियत संघ ने मार्शल योजना के संपूर्ण विचार को डॉलर साम्राज्यवाद के रूप में इसकी भर्त्सना की, यानी डॉलर के द्वारा क्या है आपको खरीदने की कोशिश की जा रही है, और डॉलर क्या है, डॉलर अमेरिका की करेंसी है, इसलिए इसकी आलोचना यूएसएसआर ने की। यह मुख्य रूप से पूर्वी यूरोप के देशों को एक साथ रखने का के लिए एक संगठन था। आ, मार्शल प्लान जो योजना थी, सोवियत प्रतिक्रिया के रूप में वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में कॉमिनफॉर्म यानी कम्युनिस्ट इंफॉर्मेशन ब्यूरो की नींव पड़ी। तो बहुत यहां पे आपने ये चीज याद रखनी है। एक तरफ था मार्शल प्लान जिसे ट्रूमैन सिद्धांत के द्वारा लाया गया था, और दूसरी तरफ क्या था, दूसरी तरफ था कॉमिनफॉर्म। और कॉमिनफॉर्म की कई बार डेफिनेशन पूछी जाती है, जिसकी डेफिनेशन है, डेफिनेशन या फिर फुल फॉर्म कह लीजिए, communist information bureau, communist information bureau. और इसकी स्थापना किस लिए की गई थी? इस मार्शल प्लान को चुनौती देने के लिए। नाटो बनाम वार्सा पैक्ट, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि नाटो जो था ये अमेरिका का था और वार्सा पैक्ट यूएसएसआर का था।
उत्तरी अटलांटिक संधि, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी कहा जाता है नाटो को। सोवियत संघ द्वारा बर्लिन की घेराबंदी ने पश्चिम की सैन्य कमजोरी को प्रकट किया, जिससे वे निश्चित तौर पर सैन्य तैयारी करने हेतु प्रेरित हुए। जैसे ही बर्लिन ब्लॉकेड होता है तो उसके बाद नाटो की उत्पत्ति होने लगी। परिणाम स्वरूप वर्ष 1948 में मुख्य रूप से पश्चिमी यूरोप के देशों ने युद्ध के मामले में सैन्य सहयोग का वादा करते हुए ब्रुसेल्स रक्षा संधि पर हस्ताक्षर किए। बाद में ब्रुसेल्स रक्षा संधि में America, Canada, Portugal, Denmark, Ireland, Italy और नॉर्वे भी शामिल हो गए और अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में नाटो का गठन किया गया। तो नाटो का गठन कहां से हुआ? यह हुआ ब्रसेल्स डिफेंस ट्रीटी 1948 के तहत। नाटो का गठन कब किया गया? अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में। नाटो देश इसमें, नाटो देश इनमें से किसी एक पर भी हमले को सभी देशों पर हमले के रूप में देखने लगे और अपने सैन्य बलों को एक संयुक्त कमान के तहत रखने पर सहमत हुए। उसके बाद बनता है वार्सा पैक्ट या वार्सा संधि। नाटो में पश्चिमी जर्मनी के शामिल होने के तुरंत बाद सोवियत संघ और उसके आश्रित राज्यों के बीच वार्सा संधि 1955 में हस्ताक्षर की गई। यह एक पारस्परिक रक्षा समझौता था जिसे पश्चिमी देशों ने पश्चिमी जर्मनी की नाटो सदस्यता के विरुद्ध सोवियत प्रतिक्रिया के रूप में देखा। नाटो बनाम वार्सा संधि के कारण दोनों देशों के बीच सैन्य शक्ति के प्रदर्शन की होड़ उग्र हो गई थी। यह काल शीत युद्ध का उग्र चरण कहा जाता है। हथियारों की प्रतिस्पर्धा इसमें बढ़ने लगी। सोवियत संघ पर अमेरिकी नियंत्रण रणनीति ने संयुक्त राज्य अमेरिका को वृहद पैमाने पर हथियारों का संग्रहणकर्ता बना दिया और प्रतिक्रिया में सोवियत संघ ने भी यही किया। वृहद पैमाने पर परमाणु हथियारों का विकास हुआ और विश्व ने परमाणु युग में प्रवेश कर लिया। अंतरिक्ष में भी प्रतिवर्धा जो प्रतिस्पर्धा थी वो शुरू हो गई, स्पेस रेस शुरू हो गई। शीत युद्ध की प्रतिद्वंदता में अंतरिक्ष अन्वेषण का एक और नाटकीय क्षेत्र के रूप में उभरा। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में सोवियत संघ ने स्पुतनिक का, स्पुतनिक वन का, स्पुतनिक एक का प्रक्षेपण किया। यह विश्व का पहला मानव निर्मित कृत्रिम उपग्रह था जिसे पृथ्वी की कक्षा में प्रतिस्था-, प्रतिस्थापित किया गया। वर्ष उन्नीस एक साल बाद ही अमेरिका ने एक्सप्लोरर वन नामक अपना पहला उपग्रह प्रक्षेपित किया। इस अंतरिक्ष प्रतिस्पर्धा में अंततः जीत अमेरिका की हुई, जब इसने 1969 में सफलतापूर्वक चंद्रमा की सतह पर पहला मानव नील आर्मस्ट्रांग भेजा। ठीक है, तो पहला मानव चंद्रमा के ऊपर किसने भेजा? अमेरिका ने, जिनका नाम था नील आर्मस्ट्रांग। आइजनहावर सिद्धांत की घोषणा होती है उसके बाद। आइजनहावर ये अमेरिका के राष्ट्रपति थे। जून उन्नीस सौ सत्तावन में अमेरिका द्वारा आइजनहावर सिद्धांत की घोषणा की गई। इस सिद्धांत के अनुसार अमेरिकी कांग्रेस ने राष्ट्रपति को पश्चिमी एशिया के किसी भी देश में साम्यवादी आक्रमण को रोकने के लिए अपने विवेक के अनुसार सेना भेजने तथा सैनिक कार्यवाही करने का अधिकार दिया। दूसरी तरफ यह हुआ कि आज जो आइजनहावर सिद्धांत, आज हावर नहीं, आइजनहावर सिद्धांत की घोषणा पर रूसी प्रतिक्रिया हुई कि उसने इसको पश्चिमी एशिया के लिए घातक बताया। फलस्वरूप इस क्षेत्र में अमेरिका तथा रूस ने अपने अपने प्रभाव क्षेत्र जमाना आरंभ कर दिए। परिणाम स्वरूप सामरिक महत्व के पश्चिमी क्षेत्र और तेल कुओं पर प्रभुसत्ता जमाने के लिए अमेरिका और रूस दोनों एक दूसरे के विरुद्ध कूटनीतिक चालें चलते रहे। क्यूबा मिसाइल संकट, जो कि एक लैंडमार्क आप, आप कह सकते हैं, जहां पे ये उग्र होने की स्थिति में था पूरा युद्ध, यह है क्यूबा मिसाइल संकट 1962। क्यूबा भी तब इस शीत युद्ध में शामिल हो गया जब अमेरिका ने वर्ष 1961 में क्यूबा के साथ अपने राजनयिक संबंध तोड़ लिए और सोवियत संघ ने क्यूबा की आर्थिक सहायता में वृद्धि कर दी। वर्ष 1961 में अमेरिका ने क्यूबा में बे ऑफ पिग्स आक्रमण की योजना बनाई, जिसका उद्देश्य सोवियत समर्थित फिदेल कास्त्रो की सत्ता को उखाड़ फेंकना था, किंतु अमेरिका का ये अभियान विफल हुआ। तो अमेरिका ने क्या किया? अमेरिका ने क्यूबा, क्यूबा क्योंकि एक कम्युनिस्ट कंट्री थी, और बे ऑफ पिग्स में क्या किया इन्होंने, इन्होंने फिदेल कास्त्रो की सत्ता को उखाड़ने की कोशिश की अमेरिका ने, लेकिन यूएसएसआर ने क्या कर दिया, यूएसएसआर ने सहयोग देना शुरू कर दिया क्यूबा को। इस घटना के बाद फिदेल कास्त्रो ने सोवियत संघ से सैन्य मदद की अपील की, जिस पर सोवियत संघ ने क्यूबा में परमाणु मिसाइल लॉन्चर स्थापित करने का निर्णय लिया, जिसका उद्देश्य अमेरिका को लक्ष्य बनाना था। क्यूबा मिसाइल संकट ने दोनों महाशक्तियों को परमाणु युद्ध के कगार पर पहुंचा दिया। कगार की नीति आपने सुना होगा। दोनों जो देश थे उन्हें युद्ध के कगार पे पहुंचा दिया। पॉलिसी ऑफ ब्रिंकमैनशिप इसे कहा जाता है। हालांकि कूटनीति प्रयासों से इस संकट को टालने में सफलता मिली। और एक और लैंडमार्क यहाँ पे है, ये है स्वेज नहर का संकट। वर्ष 1956 में स्वेज नहर के राष्ट्रीयकरण के जवाब में फ्रांस और ब्रिटेन ने मिस्र पर सैनिक हमला कर दिया। अब यहां पे देखिए स्वेज नहर का बहुत सिंपल है, स्वेज नहर पर जो दावा कर रहा था वो कर रहा था मिस्र, और ब्रिटेन और फ्रांस क्या चाहते थे कि स्वेज नहर के ऊपर इनका कंट्रोल ना हो, क्योंकि स्वेज नहर के थ्रू क्या होता था, स्वेज नहर के थ्रू व्यापार करते थे फ्रांस, ब्रिटेन और जितने भी आपके यूरोपीय देश थे। लेकिन मिस्र ने क्या कर दिया, इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया, इसलिए फ्रांस और ब्रिटेन ने क्या है, मिस्र के ऊपर अटैक कर दिया। अमेरिका ने मिस्र पर हमले में फ्रांस और ब्रिटेन का साथ नहीं दिया, फिर भी यह हमला उनके मित्र राष्ट्रों द्वारा ही किया गया था। सोवियत संघ ने इस हमले की कड़ी आलोचना की, भारत ने भी इसकी आलोचना की थी और इसमें मिस्र का साथ भारत ने दिया था। इसने एक बार भी फिर से युद्ध को गर्म, युद्ध में गर्माहट की उत, जो उत्पत्ति कर दी थी। मास्को बॉन समझौता वर्ष 1970 में सोवियत संघ और पश्चिमी जर्मनी के बीच यह समझौता हुआ। इस समझौते के द्वारा दोनों देशों ने यथास्थिति को स्वीकार कर एक दूसरे के खिलाफ शक्ति प्रयोग नहीं करने का निर्णय लिया। इसलिए दो महाशक्तियों के बीच शीत युद्ध में तनाव में काफी कमी हुई। डेटेंटे का पीरियड ये है 1970 का, ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर से डेटेंटे शुरू होता है, जिसमें शीत युद्ध में शीतलता जिसे कहा जाता है, शिथिलता शुरू हो गई थी, नरमी शुरू हो गई थी शीत युद्ध में, 1970 से शुरू हुआ था। और ये जो मास्को बॉन समझौता है, मास्को बॉन समझौता, मास्को क्या है, मास्को राजधानी थी यूएसएसआर की, और बॉन जो है ये पश्चिमी जर्मनी की राजधानी थी, और इनके बीच ये समझौता हुआ और इन्होंने स्वीकार कर लिया, भाई आपकी पूर्वी जर्मनी आपके लिए, पश्चिमी जर्मनी हमारे लिए, और हम एक दूसरे की जो यथास्थिति है उसका सम्मान करेंगे। ये हुआ था मास्को बॉन समझौते के अंदर। शीत युद्ध के समय बने सैनिक संगठनों का एक आइडिया आपको होना चाहिए, उसका ओवरव्यू आपको पता होना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्रम में लगाने के लिए। तो यहां पे देखिए रियो संधि अगस्त उन्नीस में ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अमेरिकन स्टेट्स के मध्य रक्षात्मक संधि होती है। तो ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ओएस का गठन कब हुआ, ओएएस, Organisation of American State, इसका गठन हुआ 1948 में और उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रयास रियो संधि के द्वारा किया गया था। इसके वर्तमान में 35 सदस्य देश है। नाटो अमेरिका का सैन्य संगठन, जो कि मैं पहले ही बता चुका हूं, अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में इसका गठन हुआ। नाटो का मुख्यालय कहां पे है? ब्रसेल्स में। वर्तमान में इसके 31 सदस्य देश हैं और अभी आप देखते हैं यूएसएसआर और यूएसएसआर तो अभी नहीं है, ओके ठीक है, 31 देश ही इसमें है, अभी 32वां देश इसमें नहीं जुड़ा है। अंजस की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई और सीटो की स्थापना कब होती है? ये सीटो जो है South East Asia Treaty Organisation, Pakistan भी इसका मेंबर था और ये अमेरिका का संगठन था। इसकी स्थापना की गई उन्नीस सौ चौवन में। मुख्यालय कहां पे है सीटो का? बैंकॉक में। और इसे मनीला पैक्ट के तौर यानी मनीला संधि के तौर पे भी इसे जाना जाता है। संस्थापक देश सीटो के कौन-कौन से हैं? America, Thailand, Philippines, Australia, Pakistan, New Zealand और ब्रिटेन। उसके बाद बनता है सेंटो। सेंटो भी किसका आ, समर्थक है? सेंटो भी अमेरिका का एक सैन्य संगठन था। सेंटो की फुल फॉर्म है Central Treaty Organisation. Central Treaty Organisation या फिर इसे मीटो भी कहा जाता है, मिडल ईस्ट ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसके संस्थापक देश थे तुर्की, इराक, ईरान, पाकिस्तान और ब्रिटेन। तो यहां पे आप देखिए केवल नाटो का सदस्य पाकिस्तान नहीं था, सीटो और सेंटो दोनों का सदस्य था पाकिस्तान। अमेरिका इसका सदस्य नहीं था। इसका उद्देश्य नाटो का पश्चिमी एशियाई प्रसार करना था, यानी जो नाटो पश्चिम एशिया में नहीं बन सकता था वहां पे इसका प्रसार करना था। उसके बाद बनता है वार्सा पैक्ट 1955 में, एक साल बाद, और इसकी स्थापना कब होती है? मई 1955 से और 1 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे तक ये बना रहा। और उन्नीस सौ इक्यानवे में जब यूएसएसआर का विघटन होता है तो ये भी खत्म हो जाता है। ये सोवियत संघ का सैन्य संगठन था जो कि नाटो के प्रति उत्तर में बना था, नाटो के प्रति उत्तर में ये बना था। तो तीन संगठन याद रखना आपने, नाटो सॉरी चार संगठन है, OAS, NATO, SEATO and CENTO. ये चार संगठन किसके थे? यूएसए के समर्थक। और वार्सा पैक्ट एकमात्र था किसका समर्थक? यूएसएसआर का।
शीत युद्ध का अंत कैसे होता है? End of cold war. वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में कई कारणों से सोवियत संघ का विघटन हो गया, जिससे शीत युद्ध की समाप्ति को चिन्हित किया, क्योंकि दो महाशक्तियों में से अब एक कमजोर पड़ गया था। शीत युद्ध के कारण, और ये कारण आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सभी कारणों का आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले सैन्य कारण, अंतरिक्ष और हथियारों की प्रतिस्पर्धा में सैन्य आवश्यकताओं को पूरा करने में सोवियत संघ के संसाधनों का बड़ा नुकसान हुआ। इस कारण सोवियत संघ अपनी शक्ति को बरकरार नहीं रख पाया। तो देखिए इन्होंने क्या है, सारा का सारा पैसा किसमें लगा दिया, इन्होंने मिलिट्री में सारा पैसा लगा दिया, सैन्य शक्ति में लगा दिया और आर्थिक विकास के क्षेत्र में यूएसएसआर पिछड़ गया और एक कमजोर गुट बन गया। अफगानिस्तान का युद्ध, सोवियत अफगान 1979, इसे अफगानिस्तान इन्वेजन भी कहा जाता है, ये 10 साल तक चला। सोवियत संघ के विघटन का एक अन्य महत्वपूर्ण कारण था, क्योंकि इसने सोवियत संघ का आर्थिक और सैन्य संस्था संसाधनों को काफी क्षति पहुंचाई। मिखाइल गोर्बाचेव की नीतियां, तो ये मिखाइल गोर्बाचेव क्या थे, महासचिव बने थे यूएसएसआर के, और 1985 में ये महासचिव बने थे इसके, और 1991 तक ये रहे थे जब तक इसकी क्या है यूएसएसआर खत्म नहीं हो गया। मृत प्राय होती सोवियत अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए ग्लासनोस्ट यानी ओपननेस और पेरेस्ट्रोइका यानी रिकंस्ट्रक्शन नीतियों को अपनाया गया। ग्लासनोस्ट का उद्देश्य क्या था? ग्लासनोस्ट का उद्देश्य राजनीतिक परिदृश्य का उदारीकरण करना था। ग्लास, ग्लास जैसे होता है, ग्लास की तरह स्पष्ट और पारदर्शी नीतियां अपनाई गई, उसे कहा गया ग्लासनोस्ट। पेरेस्ट्रोइका का उद्देश्य सरकार द्वारा संचालित उद्योगों के स्थान पर अर्ध मुक्त बाजार नीतियों को प्रस्तुत करना था, यानी इकोनॉमी के अंदर रिकंस्ट्रक्शन को क्या कहा गया, पेरेस्ट्रोइका। ठीक है, क्योंकि इसके द्वारा पहले क्या होता था यूएसएसआर में जितने भी उद्योग होते थे सरकार के कंट्रोल में होते थे, लेकिन यहां पे क्या है पब्लिक इंडस्ट्री को भी लाया गया, तो ये पेरेस्ट्रोइका थी। इसने विभिन्न मंत्रालयों को अधिक स्वतंत्रता से कार्य करने की अनुमति दी और कई बाजार अनुकूल सुधारों की शुरुआत की। कदमों से साम्यवादी विचार में किसी पुनर्जागरण का प्रवेश कराने के बजाय संपूर्ण सोवियत तंत्र की आलोचना का मार्ग खोल दिया, क्योंकि यहां पे क्या है ग्लासनोस्ट ओपननेस अपनाई गई, तो इसलिए क्या है यूएसएसआर की आलोचना यहां पे शुरू होने लगी, क्योंकि यूएसएसआर ने बहुत घाटा अपना कर दिया था अपनी नीतियों के कारण और उसकी आलोचना होने लगी।
इसके अलावा 1990 तक साम्यवादी देशों में लोकतंत्र के आंदोलन सक्रिय हो गए। साम्यवादी देशों में भी पूंजीवाद का आकर्षण बढ़ रहा था, यानी जितनी भी कम्युनिस्ट कंट्री थी वो भी लोकतंत्र को अपनाना चाहती थी, वो भी उदार लोकतंत्र को अपनाना चाहती थी, वो पूंजीवाद को अपनाना चाहती थी, इसलिए क्या है, आकर्षण इन देशों में बढ़ा। इन्हीं सभी कारणों के चलते शीत युद्ध समाप्त हो गया, सोवियत संघ विघटित हो गया, विश्व में द्विध्रुवीयता समाप्त हो गई और विश्व में एक ध्रुवीय व्यवस्था का प्रचलन हो गया। तो यहाँ पे देखिए 1945 से लेकर हमने 1989 या फिर 1991 आप देख लीजिए 1991, क्योंकि ऑफिशियल तौर पर 1991 में इसके पतन की घोषणा कर दी गई थी। तो 1945 से 1951 तक विश्व व्यवस्था कैसी थी, वर्ल्ड ऑर्डर कैसा था? यहाँ पे वर्ल्ड ऑर्डर था बाइपोलर या द्विध्रुवीय ध्रुवीय इसे कहा जाता है। और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद क्या हो गया, विश्व order unipolar, unipolar world order बन गया उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद। अब देखते हैं विश्व व्यवस्था का पुनर्निर्माण यानी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर किस तरीके से बना। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद विश्व पूर्ण रूप से नवीन व्यवस्था में बदल गया, न्यू व्यवस्था में ये बदल गया, द्विध्रुवीय से एक ध्रुवीय ये हो गया, यूनिपोलर ये बन गया। अब विश्व पटल पर केवल एक महाशक्ति शेष रही रह गई थी, वो थी अमेरिका। अमेरिका ही सैन्य संसाधनों से संपन्न, आर्थिक रूप से समर्थ, नवीन तकनीकी संसाधनों से परिपूर्ण थी। विश्व में एक ध्रुवीय व्यवस्था कायम हो गई थी। एक ध्रुवीय व्यवस्था का अर्थ है, एक ध्रुवीय व्यवस्था से तात्पर्य है ऐसी व्यवस्था जिसमें पूरे विश्व में केवल एक ही शक्ति सर्वोपरि हो गई हो, अर्थात एक ही महाशक्ति का वर्चस्व रह गया हो। इस व्यवस्था में एक महाशक्ति को नियंत्रित करने वाली दूसरी महाशक्ति का अभाव था। उस वक्त विश्व में अमेरिकी वर्चस्व को चुनौती देने वाला कोई भी देश शेष नहीं रहा था। विश्व में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का बोलबाला हो गया, क्योंकि समाजवादी अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से असफल हो गई थी। अमेरिका का सैन्य खर्च और सैन्य प्रौद्योगिकी की गुणवत्ता का इतना अच्छा होना कि विश्व में कोई भी देश उसको चुनौती नहीं दे सकता था। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों पर भी इसका वर्चस्व था। किसका? अमेरिका का। उसकी जीन्स, कोका कोला, पेप्सी आदि विश्व भर की संस्कृतियों पर हावी हो रहे थे। यानी इसका क्या है, कल्चरल इंपैक्ट और मल्टीनेशनल कंपनीज के थ्रू अमेरिका का इंपैक्ट पूरे विश्व के ऊपर बढ़ रहा था।
एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के उदय के क्या कारण रहे? सबसे पहले तो आपको मैं बता चुका हूं, सोवियत संघ का विघटन हो गया था, यूएसएसआर का विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे में हो गया था और सोवियत संघ पंद्रह स्वतंत्र राज्यों में बट गया था, जिसका नाम रखा गया CIS, Commonwealth of Independent State, जो कि पंद्रह राज्यों में बट गया था यूएसएसआर। तो ये सबसे पहला कारण था कि एक ध्रुवीय व्यवस्था बन गई। रूस की कमजोर स्थिति, सोवियत संघ के विघटन के बाद रूस उसके उत्तर उत्तराधिकारियों के रूप में सामने आया, लेकिन उस समय रूस आर्थिक रूप से, सैन्य रूप से और राजनीतिक रूप से संपन्न नहीं था। रूस की आ, इसी कमजोरी कमजोर स्थिति के कारण विश्व में एक ध्रुवीय व्यवस्था आ गई। अब यहाँ पे देखिए, हालांकि यूएसएसआर विघटित हो गया था, लेकिन पंद्रह स्वतंत्र राज्य थे। अगर रूस इनको कंट्रोल कर पाता तो ये भी अपने आप में एक गुट होता, ये भी अपने आप में एक पोल होता, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। चीन, वियतनाम और क्यूबा जैसे देश साम्यवादी ही बने रहे, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद इन देशों में उदारवाद का जन्म हुआ। आज के टाइम पे आप देखोगे तो चाइना के अंदर भले ही कम्युनिज्म है, लेकिन उदारवाद वहां पे है, पूंजीवाद वहां पे है, वहां पे बिलेनियर है, मिलेनियर है, और रूस के अंदर भी जैसे उदारवाद पनप चुका था। इन देशों का इसे इस समय उस समय साम्यवाद की विचारधारा के प्रचार प्रसार की ओर कोई ध्यान नहीं था और ना ही विश्व वर्चस्व की कोई आशा थी। जापान और जर्मनी आर्थिक शक्ति बन रहे थे, लेकिन सैन्य शक्ति ये नहीं बन पाए। इसके कारण एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था की परिकल्पना विश्व पटल पर आ गई। गुटनिरपेक्ष राष्ट्र अपनी अपनी आंतरिक समस्याओं में उलझे रहे। इसके कारण अमेरिका की शक्ति के सामने कोई राष्ट्र नहीं टिक पाया। अब एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के आखिर क्या प्रभाव वर्ल्ड के ऊपर पड़े, दुनिया के ऊपर पड़े? अमेरिका का प्रभुत्व स्थापित हो गया था। एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का सबसे प्रमुख प्रभाव पूरे विश्व पर अमेरिका का प्रभाव था। हर देश की राजनीति में अमेरिका का प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से हस्तक्षेप था। पैक्स अमेरिकाना की विचारधारा का दबदबा बन गया। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। पैक्स अमेरिकाना का क्या मतलब हुआ? अमेरिका द्वारा स्थापित शांति, यानी अंकल सैम जिसे कहा जाता है, दुनिया का जो तानाशाह जिसे कहा जाता है, अंकल सैम का मतलब हुआ कि मैं ही हूं जो क्या है दूसरे देशों के में शांति स्थापित करूंगा, जिसे पैक्स अमेरिकाना कहा गया।
पूंजीवाद का विस्तार हुआ। साम्यवादी महाशक्ति सोवियत संघ के विघटन से साम्यवाद के प्रचार प्रसार में विराम लग गया और इसका लाभ अमेरिका को हुआ। अमेरिका को अपनी विचारधारा के प्रसार के लिए मौका मिल गया। इससे कई देश पूंजीवाद की ओर आकर्षित हुए। संयुक्त राष्ट्र पर अमेरिका का प्रभाव बढ़ता गया। यूएनओ के ऊपर क्या है, यूएनओ के ऊपर अमेरिका का प्रभाव बढ़ता गया, क्योंकि यूएनओ के अंदर अमेरिका एकमात्र महाशक्ति बची हुई थी और साथ में आर्थिक रूप से, सैन्य रूप से, हर प्रकार से अमेरिका क्या है, सशक्त बना रहा। अमेरिका की आर्थिक शक्ति का पूरे विश्व में बोलबाला हो गया। अमेरिका की करेंसी डॉलर पूरे विश्व के लिए एक मानर, जो मान्य करेंसी है वो बन गई। तो इससे पहले यूएसएसआर की जो पंद्रह कंट्रीज थी, साम्यवादी देश थे, वो डॉलर का विरोध कर रहे थे, लेकिन अब डॉलर का क्या है, उसको वैधता मिल गई सभी देशों में। शक्ति संघर्ष की राजनीति समाप्त हो गई, विचारधाराओं का संघर्ष खत्म हो गया, जिसे end of I end of history के तौर पे बताया फुकुयामा ने, यानी विचारधाराओं का जो संघर्ष था वो खत्म हो गया। एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था में विश्व एक ही महाशक्ति के प्रभाव में आ गया, विभाजित विश्व अब संगठित होने लगा। एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था में द्विध्रुवीय की अपेक्षा अधिक संतुलन था। एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था में साम्राज्यवादी विचारधारा में नवीन रूप धारण इन्होंने कर लिया। एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था में शक्ति का केंद्रीकरण हो गया और वर्तमान समय में एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था की तरफ बढ़ गई है, क्योंकि अब चीन, रूस, भारत, जापान जैसे राष्ट्र भी शक्ति संपन्न बनते जा रहे हैं और शक्ति का केंद्र भी बन रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आज के टाइम पे अगर विश्व व्यवस्था की बात करें तो बिल्कुल आज की जो विश्व व्यवस्था है वो बहुध्रुवीय है। बहुध्रुवीय का मतलब होता है मल्टी पोलर वर्ल्ड ऑर्डर, ठीक है। मल्टीपोलर पोलर वर्ल्ड ऑर्डर आज हमारे सामने है। मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर कैसे है, क्योंकि आज चीन, रूस, भारत, जापान, जर्मनी ऐसे देश तो बढ़ ही रहे हैं, लेकिन साथ में जो ऑर्गेनाइजेशन है वो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन हो, रीजनल ऑर्गेनाइजेशन में जैसे आसियान है, सार्क है, बिम्स्टेक है, ओपेक है, आ, वैसे ही साउथ साउथ डायलॉग के लिए बनी हुई संस्थाएँ हैं, जिसे ईयू हो गया, European sorry AU African Union है, यूरोपियन यूनियन है, और इसके साथ साथ आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि यूएनओ है, ब्रेटन वुड्स ऑर्गेनाइजेशन है। तो आज के टाइम में आप क्या देखते हो, आज के टाइम में हमारा जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो एक ध्रुवीय ना होकर मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर के तौर पर देखा जाता है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए आज का वर्ल्ड ऑर्डर कैसा है, मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर है। अगर थिंकर्स की बात करें, इससे रिलेटेड थिंकर्स कौन-कौन से हैं जो वर्ल्ड ऑर्डर की बात करते हैं, SP Huntington, SP Huntington world order की बात करते हैं, नॉम, नॉम चॉम्स्की हो गए, चोसोडोवस्की हो गए, पॉल कैनेडी हो गए। ये ऐसे चिंतक हैं जिन्होंने वर्ल्ड ऑर्डर पर अपने विचार दिए हैं। तो दोस्तों ये था आज का एक हमारा लेक्चर जिसमें हमने End of Cold War या Cold War को हमने पढ़ा, उसके बाद End of Cold War को पढ़ा और सबसे लास्ट में हमने देखा विश्व व्यवस्था को। I hope lecture आपके लिए यूजफुल रहा होगा। Thank you, thanks for watching.